तो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है Arvind ki Vani में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि आज का जो थंबनेल था, उस थंबनेल के अकॉर्डिंग दोस्तों हम आपको बताएंगे कि किस तरह से दोस्तों आप अपने मोबाइल के notificationbar में apna photo या अपनी gf का photo या फिर अपनी वाइफ का photo कैसे लगाइएगा और अपने दोस्त लोगों को यहाँ पे कैसे चौंकाइएगा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि यहाँ पे जो Notification पैनल होता है, यहाँ पे photo नहीं लगता है। लेकिन दोस्तों आज मैं आपको मोबाइल के एक ऐसा ट्रिक्स बताऊंगा जिस ट्रिक की मदद से दोस्तों आप apna photo या अपनी gf का photo या फिर अपनी वाइफ का photo यहाँ पे लगा सकते हैं। और दोस्तों ये लगाने में आपको यहाँ पे कोई चार्ज नहीं लगा, बिल्कुल फ्री में आप लगा सकते हैं। दोस्तों पिछला वीडियो जो हम आपको दिए हुए थे जिसमें बहुत सारा प्यार आया और उसमें बहुत सारे व्यक्ति ने कमेंट भी किए कि सर वो जो एप्लीकेशन के बारे में आप बता रहे थे वो एप्लीकेशन पेड वाला था, उसमें बिना पैसा का notificationbar में हम photo नहीं लगा रहे थे। तो यहाँ पे दोस्तों आज मैं आपको फ्री वाला एप्लीकेशन खोज के लाया हूँ, जिस एप्लीकेशन की मदद से दोस्तों आप यहाँ पे फ्री में notificationbar में photo लगा सकते हैं। दोस्तों photo लगाने के लिए आपको सबसे पहले तो करना क्या होगा, अपने फ़ोन में एक ऐप को download करना होगा। तो उस ऐप को download करने से पहले आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को यहाँ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में जो बेल आइकन आएगा जिस पर टच करें दोस्तों ऑल Notification कर दीजिएगा। दोस्तों आपको एक प्यारा सा कमेंट भी करना है, कमेंट में लिखना है दोस्तों कि आपके पास कौन से कंपनी का फ़ोन है। जैसे कि दोस्तों अगर आपके पास रेडमी है, वीवो है, ओप्पो है, सैमसंग है, जो भी कंपनी का फ़ोन है उस कंपनी का नाम यहाँ पे लिख दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आप उस फ़ोन के प्ले स्टोर को ओपन कीजिएगा तो वहाँ से दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे स्टार्ट वाला ऑप्शन बना हुआ है जिस पे टच करना है। दोस्तों ये जो तीन एप्लीकेशन है वो तीनों अप-, तीनों का परमिशन दे देना है, ठीक है। यहाँ पे परमिशन को अलाउ कर देना है। बिना परमिशन अलाउ किए दोस्तों आप कुछ यहाँ से कर नहीं सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे गो टू कस्टमाइज आया हुआ है जिस पे टच करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे Notification थीम है जिस पे टच करना है। यहाँ पे दोस्तों गैलरी वाले ऑप्शन पे चले जाना है, चॉइस फ्रॉम गैलरी लिखा हुआ है जिस पे टच करना है। दोस्तों यहाँ से आपको अपने मोबाइल के गैलरी से apna photo या अपनी gf का photo या अपनी पत्नी का photo, जिसका photo लगाना चाहते हो वो ले लेना है। यहाँ पे क्रॉप वाला ऑप्शन बना हुआ है जिस पे टच करें दोस्तों आपको क्रॉप भी कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पे आपका काम हो गया, बस आपको यहाँ से ऐसे स्लाइड करना है। और ये देखिए दोस्तों आप अपने फ़ोन में यहाँ पे अपनी gf का photo यहाँ पे लगा लिए, लेकिन दोस्तों यहाँ पे photo लगा नहीं है। तो यहाँ पे आपको करना क्या होगा, ये जो एप्लीकेशन था इसको फिर से आपको यहाँ से क्या करना होगा, ओपन करना होगा।
और ये जो सही का लोगो बना हुआ है जिस पे टच करना है और यहाँ पे दोस्तों आपका यहाँ पे photo Notification पैनल में लग गया। तो दोस्तों इस तरह से आप भी अपने मोबाइल से घर बैठे ही Notification पैनल में apna photo या अपनी gf का photo लगा कर अपने दूसरों को चौंका सकते।